सभी को नमस्कार। आइए शुरू करते हैं अपना प्रोग्राम और शुरुआत करते हैं निफ्टी फिफ्टी से। देखिए आज निफ्टी फिफ्टी जो है खून से सना हुआ था और आज लगभग निफ्टी फिफ्टी ने ओवरऑल 165.70 पॉइंट्स की गिरावट दिखाई और गिर के आज ये बंद हुआ 10,305 पे। मॉर्निंग में देखिए निफ्टी की गैप अप ओपनिंग हुई और गैप अप ओपनिंग रही लगभग 58 पॉइंट्स की। 58 पॉइंट्स ऊपर निफ्टी खुला, लेकिन ये बढ़त को बरकरार नहीं कर पाया और गिरते गिरते लास्ट में लगभग एक सौ पैंसठ पॉइंट गिरकर बंद हुआ। आइए बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी चार्ट में कुछ और बातों की। तो देखेंगे आप कि आज जो निफ्टी फिफ्टी ओपन हुआ था वो गैप अप ओपनिंग के साथ दस हज़ार पाँच सौ उनतीस पे ओपन हुआ। दस हज़ार पाँच सौ लेवल का भी इसने क्रॉस कर दिया था मॉर्निंग में। और इसने जो आज हाई बनाया था देखिए वो मॉर्निंग के कुछ समय बाद वो था दस हज़ार पाँच सौ तिरपन। लेकिन उसके बाद देखिए ये अपनी बढ़त को बरकरार नहीं रख पाया और गिरते गिरते धीरे धीरे एक पीएम के बाद तो ये काफ़ी डाउन रहा और गिरते गिरते लास्ट में हल्का सा ऊपर होके दस हज़ार तीन सौ पाँच पे बंद हुआ। तो देखिए ये चर्चा थी आज निफ्टी फिफ्टी के चार्ट की। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं Sectoral Indices की। तो देखिए राजा जो निफ्टी फिफ्टी है वो आज खून से सजा हुआ था, तो उसके प्यांदे बेचारे क्या करते, आज वो भी सब लाल लाल रंग से दर्शित किए गए हैं। देखिए बात करें अगर इंडेक्सेस की तो देखिए इसमें जो फर्स्ट परफॉर्मेंस दिखाई है, फर्स्ट बैड परफॉर्मेंस कहेंगे, वो दिखाई है निफ्टी बैंक ने। देखिए मैंने कई बार आपसे बताया कि निफ्टी फिफ्टी के कंपैरिजन निफ्टी बैंक काफ़ी वोलेटाइल है। अगर उसमें एक परसेंट गिरता है तो इसमें दो परसेंट, अगर उसमें दो परसेंट गिरता है तो लगभग इसमें चार परसेंट की गिरावट इस तरह से देखी जाती है, जो कि डाटा के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। तो देखिए निफ्टी फिफ्टी निफ्टी बैंक जो है वो आज लगभग 3.76 परसेंट से डाउन रहा, जो कि काफ़ी बड़ी गिरावट रही निफ्टी बैंक में, काफ़ी ज़्यादा शेयर्स इसके गिरे हुए थे। उसके बाद जो सेकंड नंबर पे बैड परफॉर्मेंस रही वो रही निफ्टी मीडिया की, जो काफ़ी टाइम से अच्छा परफॉर्म कर रहा था, लेकिन आज देखिए इसने लगभग लगभग तीन परसेंट की, टू बी प्रिसाइज 2.9 परसेंट की गिरावट दिखाई। और देखिए बाकी किसी भी सेक्टर की बात कर लें, अगर निफ्टी एफएमसीजी को छोड़ के, तो निफ्टी एफएमसीजी में आज हल्की सी बढ़त 0.45 परसेंट की बढ़त देखी गई। और देखिए निफ्टी फाइनेंस भी लगभग तीन परसेंट से गिरा हुआ था, निफ्टी सर्विसेज ढाई परसेंट से गिरा हुआ था, निफ्टी रियल्टी में देखिए 2.64 परसेंट की गिरावट थी, निफ्टी पीएसयू बैंक भी आज देखिए 1.78 परसेंट से गिरे हुए थे, निफ्टी कमोडिटी भी लगभग दो परसेंट से गिरा हुआ था, निफ्टी ऑटो में भी देखिए लगभग 0.68 परसेंट की गिरावट आज देखी गई।
आइए बात करते हैं और बात करते हैं कुछ गेनर्स की। जैसा कि उम्मीद है कि गेनर्स की लिस्ट आज कुछ ज़्यादा नहीं है। आइए बात करते हैं कुछ गेनर्स की। तो इसमें देखिए एशियन पेंट्स जो रहा वो लगभग 3.76 परसेंट बढ़कर बंद हुआ। आईटीसी में लगभग छः रुपये की बढ़त देखी गई। हीरो मोटोकॉर्प में लगभग चौहत्तर रुपये की बढ़त देखी गई। आयशर मोटर्स लगभग साढ़े पाँच सौ रुपये बढ़कर बंद हुआ। नेस्ले इंडिया में देखिए लगभग एक सौ साठ रुपये की बढ़त देखी गई। और रिलायंस इंडस्ट्रीज़ आपका फेवरेट, हम सभी का फेवरेट इस समय है, उसमें लगभग 6.95 रुपये की बढ़त देखी गई। और कुछ खास बढ़त वाले शेयर आज नहीं देखे गए निफ्टी फिफ्टी में। अब बात करते हैं Top Losers की, जिसकी लिस्ट काफ़ी बड़ी है, क्योंकि आज निफ्टी फिफ्टी ने गिरावट दिखाई है। तो बात करेंगे तो देखिए आज एम एन एम में लगभग पॉइंट ज़ीरो टू परसेंट की गिरावट देखी गई। आज हिंदुस्तान लीवर भी आज पच्चीस रुपये से गिरा हुआ था। ओएनजीसी में देखिए काफ़ी गिरावट, लगभग तीन परसेंट की गिरावट देखी गई। ओएनजीसी काफ़ी दिनों से गिरावट की ओर अग्रसर है। मारुति सुजुकी देखिए आज एक सौ इकतीस रुपये से डाउन था। डॉक्टर रेड्डीज लैब ने भी कुछ अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिखाया और छाछठ रुपये गिर कर बंद हुआ। बजाज ऑटो भी देखिए आज लगभग पैंतालीस रुपये गिर कर बंद हुआ। एल एन टी ने आज गिरावट दिखाई लगभग बारह रुपये की। और कुछ Top Losers की बात करें तो देखिए आज जो भारती एयरटेल है उसने भी लगभग इक्कीस रुपये की गिरावट दिखाई। और आईसीआईसीआई बैंक की अगर बात करें तो देखिए इसमें लगभग 7.46 परसेंट की, लगभग अट्ठाईस रुपये की इसमें गिरावट देखी गई आईसीआईसीआई बैंक में। बजाज फिनसर्व जो बजाज ग्रुप के अच्छे शेयर्स थे, जिन्हों जो अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, वो सभी आज डाउन थे। बजाज फाइनेंस देखिए इक्यानवे रुपये से गिरा, बजाज फिनसर्व देखिए दो सौ तिहत्तर रुपये से डाउन रहा। हिंडाल्को इंडस्ट्रीज देखिए लगभग सात रुपये से डाउन रहा। इंडसइंड बैंक इंडसइंड बैंक देखिए लगभग उनतीस रुपये उनतालीस रुपये से डाउन रहा। तो ये सब चर्चा थी Top Losers और टॉप Gainers की। आइए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कमोडिटीज़ में। तो कमोडिटीज़ में भी कुछ खास आज नहीं देखा गया अच्छा प्रदर्शन। गोल्ड लगभग पॉइंट फाइव वन परसेंट बढ़ के बंद हुआ। और अगर बात करें सिल्वर की तो कल भी वो डाउन था और आज भी देखिए लगभग दो सौ चार रुपये की गिरावट देखी गई। और कॉटन लगभग फ्लैट रहा। क्रूड ऑयल में देखिए आज गिरावट देखी गई जो काफ़ी समय से बढ़ते बढ़ते हुए बंद हो रहा था, आज उसमें गिरावट देखी गई, लगभग अड़सठ रुपए की गिरावट रही आज क्रूड ऑयल में। और अपना नेचुरल गैस भी लगभग फ्लैट रहा आज। अब बात करते हैं देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा की, जो कि है फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर और डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। आज तो भाई एरो से आप समझ ही गए होंगे कि का पासा तो पलट दिया है FII ने।
और बहुत ही बेहतरीन तरीके से पासा पलटा है। देखिए आज नेट में जो FII ने है वो लगभग सत्रह करोड़ की खरीदारी करी है, नेट में खरीदारी करी है, जो कि काफ़ी बड़ी खरीदारी है। और उसके अपोजिट तो देखिए आपकी DIIs ने 1524 करोड़ की कल से भी ज़्यादा बिकवाली करी है। तो देखिए ये दोनों भाई भाई हैं जो इनका तालमेल आपस में कभी कभार ही बैठता है और ज़्यादातर तो ये अपोजिट ही काम करते हैं। कोई खरीदारी नेट में करता है तो कोई बिकवाली नेट में करता है, वो इस डाटा में भी आज देखा गया है। पिछले चार दिनों की बात करें तो देखिए FII की खरीदारी लगातार बढ़ती जा रही है। 19 जून को भी अच्छी खरीदारी हुई, 23 जून को भी अच्छी खरीदारी रही और आज तो देखिए लगभग सत्रह करोड़ की नेट में खरीदारी करी है FII ने। और अगर बात करें दूसरी तरफ DIIs की तो देखिए पिछले चार दिनों में लगभग नेट में बिकवाली करते हुए जा रहे हैं। कल इन्होंने नेट में हल्की सी खरीदारी करी थी चार सौ चौवन करोड़ की, लेकिन आज इन्होंने बिकवाली करी है नेट में, सेलिंग करी है नेट में, वो है 1524 करोड़ की। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कुछ मार्केट न्यूज़ की। देखिए कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं। कैडिला हेल्थ केयर की जो कंपनी है जाइडस को देखिए यूएस का फाइनल एफडीए अप्रूव अप्रूवल मिल गया है। जो हाइड्रोक्लोरिन टेबलेट जो कि कोरोना से रिलेटेड है उसका कुछ अप्रूवल मिल गया है जाइडस को। और मारुति सुजुकी में देखिए इंपॉर्टेंट न्यूज़ यहाँ पे है कि जो कोविड नाइन्टीन में 17 जो इनके एम्प्लॉयज़ थे सिक्योरिटी एजेंसी के, वो अभी एकदम से गायब हो गए हैं जब से वो कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पाए गए हैं। ये खबर है मारुति सुजुकी मानेसर प्लांट की कि वो एकदम से गायब हो गए हैं। अब देखते हैं आगे उनकी क्या न्यूज़ आती है, कैसे रहता है। अब बात करें देखिए हीरो मोटोकॉर्प की, तो वो एक देखिए स्ट्रेटेजिक पार्टनर की तलाश में है जो उसके साथ मर्जर या एक्विजिशन कर सके फ्यूचर मोबिलिटी के लेके, फ्यूचर में जो अच्छी अच्छी तरीके की बाइक्स या फ्यूचरिस्टिक बाइक्स आप कह सकते हैं या कुछ और कॉन्सेप्ट्स पे जो वर्क करे, तो एक पॉसिबल मर्जर हो सकता है किसी स्ट्रेटेजिक पार्टनर के साथ। हीरो मोटोकॉर्प उसकी तलाश में है। अदानी पावर देखिए उसने आशा जताई है लगभग 49 परसेंट स्टेक लेने की उड़ीसा पावर जनरेशन कॉर्प में, तो अदानी पावर इसमें स्टेक ले सकता है लगभग 49 परसेंट का, जो काफ़ी बड़ा स्टेक है। सिप्ला ने देखिए कहा है कि वो जो कोविड से रिलेटेड ड्रग है वो लगभग पाँच हज़ार रुपये से नीचे में लाएगा इंडियन मार्केट में। तो ये सिप्ला से रिलेटेड न्यूज़ है। फार्मा सेक्टर कुछ खास परफॉर्म नहीं कर रहा है दो दिन से, फिर भी ये न्यूज़ है कुछ मार्केट न्यूज़ जिसमें कुछ फार्मा सेक्टर की जो कंपनियाँ हैं वो छाई रहती हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं स्टॉक results की। ये भी देखिए इंपॉर्टेंट सेक्शन है, इसके थ्रू आप जो कंपनी में डील करना चाहते हैं उसके परफॉर्मेंस देख सकते हैं, उसके बाद ही अपना इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच सकते हैं। अगर बात करें देखिए यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने, तो देखिए इसमें एक विरोधाभास देखिए, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने प्रॉफिट जो है नेट में वो दिखाया माइनस में 217 2713 करोड़। लेकिन देखिए इसका जो नेट प्रॉफिट है वो दिखा रहे हैं कि 18.6 परसेंट से इंक्रीज हुआ। इसका मतलब ये हुआ है कि company already loss making company है, जो बैंक है वो ऑलरेडी लॉस मेकिंग बैंक है, लेकिन जो पिछली बार लॉस हुआ था उससे इस बार थोड़ा कम लॉस हुआ है, तो इसीलिए जो नेट प्रॉफिट आया है वो परसेंटेज इंक्रीज में आया है, लगभग 18.6 परसेंट की बढ़त देखी गई है। तो हो सकता है ठीक ठाक सी बैंक है ये आगे कुछ अच्छा परफॉर्म करें। बात करें इंडिया सीमेंट्स की तो देखिए इसमें राधा कृष्ण दमानी जी के शायद शेयर्स हैं, काफ़ी उन्होंने अच्छी बाइंग करी थी इसमें, लेकिन कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा है। देखिए इसमें 134.1 परसेंट से जो इसका नेट प्रॉफिट है वो गिरा है और जो सेल्स है वो भी लगभग देखिए 26 परसेंट से डाउन है, तो कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिखाया है इस क्वार्टर में इंडिया सीमेंट्स ने। अब देखिए फेज थ्री जो है उसके भी जो परफॉर्मेंस रहा है वो डाउन रहा है, 26 परसेंट से प्रॉफिट गिरे हैं। जीएमडीसी देखिए गुजरात मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन जो है मिनरल में जो डील करते हैं, इनका जो नेट प्रॉफिट रहा है वो लगभग 67 परसेंट से डाउन रहा है और जो नेट सेल्स ग्रोथ रही है वो रही है 22 परसेंट से डाउन। आइए बात करते हैं कुछ रिजल्ट्स की स्टैंड अलोन बेसिस पे। तो देखिए इसमें देखेंगे आप एलाइड डिजिटल सर्विसेज का प्रॉफिट जो गिरा है वो लगभग 62 परसेंट से प्रॉफिट गिरा है, लेकिन सेल्स में हल्की सी बढ़त देखी गई है, तीन परसेंट की लगभग हल्की सी बढ़त देखी गई है एलाइड डिजिटल सर्विसेज लिमिटेड में। अब इंड बैंक हाउसिंग लिमिटेड में बात करें तो देखिए इनका जो प्रॉफिट है वो लगभग हज़ार परसेंट से बढ़ गया है, तो इसने काफ़ी ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस दिखाया है। और देखिए सुनीति केमिकल्स लिमिटेड, ये काफ़ी चर्चित कंपनी थी पहले, कुछ इस प्राइस रिलेटेड इसमें काफ़ी डाउन हो गया था इसका प्राइस। और देखिए इसका नेट प्रॉफिट तो आप देखिए हैरान रह जाएंगे, भौचक्के रह जाएंगे आप, आठ हज़ार तीन सौ परसेंट से नेट प्रॉफिट में गिरावट आई है, गिरावट आई है, गिरावट आई है आठ हज़ार तीन सौ परसेंट से। तो देखिए ये तो काफ़ी बड़ी गिरावट है, मान लीजिए कंपनी बहुत ही बुरी हालातों से गुजर रही है। अब बात करें देखिए इंडिया सीमेंट के अगर स्टैंड अलोन बेसिस पे करें बात तो देखिए फिर से इसमें काफ़ी गिरावट देखी गई स्टैंड अलोन बेसिस में अगर देखें आप तो लगभग तीन सौ तिरपन परसेंट से इसके प्रॉफिट गिरे हैं और जो अपना सेल्स ग्रोथ है वो भी लगभग 26 परसेंट से डाउन है। तो इंडिया सीमेंट्स का भी प्राइस भी ठीक ठाक सा शायद मुझे जहाँ तक ध्यान है 126 से 130 रुपए के बीच में है। और इसमें राधाकृष्ण जमानी दमानी जी ने भी थोड़े से शेयर्स एक्वायर किए हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें आप अगर अट्रैक्टिव वैल्यूएशन और ठीक ठाक फंडामेंटल्स लगें तो आप इस कंपनी के बारे में देख सकते हैं, लेकिन अपनी पूरी रिसर्च के बाद। आइए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आपके प्यारे सेक्शन की, इंट्राडे के प्यारे सेक्शंस की, इंट्राडे लवर्स के प्यारे सेक्शन की, Bulk डील की। तो देखिए पहली Bulk डील के बारे में बताना चाहूँगा आपको। देखिए लाइकोस इंटरनेशनल लिमिटेड में जो है वो बाइंग हुई है लगभग पच्चीस हज़ार, पच्चीस लाख एक शेयर की, जो कि नाइन पॉइंट ज़ीरो फाइव रुपये में खरीदे गए हैं। और उसी कम, उसी ग्रुप ने कहिए, इंटरप्राइज ने कहिए, सेलिंग करी है एक शेयर की। तो मतलब नेट में आप देखेंगे ये बाइंग ही मानी जाएगी कि 25 लाख शेयर की लगभग क्वांटिटी बाय कर ली है लाइकॉस इंटरनेशनल लिमिटेड में। लगभग नौ रुपये इसका प्राइस था। और देखिए आज ही ये जो एक सेलिंग हुई है नाइन पॉइंट नाइन फाइव पैसे में सेलिंग हुई है एक शेयर की, जो कि इन्होंने देखा होगा कि ठीक ठाक सा प्राइस बढ़ रहा है। आप समझिए, आप अगर समझिए आप अगर ये 25 लाख शेयर्स की बाइंग करी है और एक रुपये भी शेयर बढ़ जाता है तो कितना मुनाफा हुआ इनको अगर सेल कर देते हैं। देखिए 25 लाख इंटू वन कर लीजिए तो 25 लाख आता है। तो इस तरह से बल्क डील्स में लोग फ़ायदा उठाते हैं, बड़े-बड़े कंपनीज फ़ायदा उठाती हैं। यही देखिए शेयर मार्केट की ताकत है। और आज देखिए भाई साहब एक और डाटा आपको आश्चर्यचकित कर देगा। देखिए भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड भेल के कुछ खास रिजल्ट तो नहीं रहे थे देखिए आज इसमें, लेकिन इसके वॉल्यूम ज़्यादा हाईली ट्रेडेड होते हैं। तो आज देखिए इसमें एक बात बताता हूँ आपको, देखिए आप ध्यान से देखिए आप, जो इसकी बाइंग हुई है वो देखिए लगभग हुई है दो करोड़ अड़तालीस लाख, अड़तालीस लाख ऑन एंड अगर इसको हम कंबाइन करते हैं तो दो करोड़ अड़तालीस लाख आप मान लीजिए, वो लगभग बाइंग हुई है सैंतीस रुपये पचास पैसे पे। ध्यान से देखिएगा आप इस डाटा को, ध्यान से देखिएगा। और जो सेलिंग हुई है वो देखिए उतने शेयर्स की हुई है, टोटल उतनी ही क्वांटिटी है, दो लाख चालीस हज़ार मान लेते हैं हम, दो लाख चालीस लाख मान लेते हैं। तो देखिए जो सेलिंग हुई है वो हुई है अपनी thirty seven point six zero rupees में। तो देखिए आप ध्यान से देखिए ये बात, तो इसमें जो डिफरेंस है वो कितना है, पॉइंट टेन पैसे का है कि नहीं। लेकिन जो शेयर्स की क्वांटिटी वो देखो आप, दो करोड़ अड़तालीस लाख से ज़्यादा शेयर्स हैं। तो अगर पॉइंट टेन से आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आता है लगभग लगभग पॉइंट टेन वन, लगभग चौबीस लाख रुपए का डायरेक्ट प्रॉफिट है within one day, within one hour बोल सकते हैं, विद इन टेन सेकंड्स बोल सकते हैं आप, क्योंकि इतना प्राइस फ्लक्चुएशन हो जाता है दस सेकंड में अमूमन, या एक मिनट में, या एक घंटे भी आप बोल सकते हैं अगर ट्रेड रिवर्स पड़ गया है। तो इस तरह से देखिए बल्क डील्स का लोग फ़ायदा उठाते हैं। और ये जो H R T I private limited है काफ़ी बल्क डील करता है, मैं डेली इसका डाटा देखता हूँ तो डेली काफ़ी कंपनीज में बल्क डीलिंग करता है। तो ये है शेयर मार्केट की ताकत। देखिए आपको मिनटों में कमा के भी देख सकती है, लेकिन मिनटों में ध्यान रखिए आपका सारा पैसा गंवा भी सकती है अगर ट्रेड आपका उल्टा पड़ जाए। तो बहुत ही ध्यान समझ के अगर इस तरह के आपके पास ज़्यादा पैसा है, अगर आप बल्क डील करना चाहते हैं, बहुत ही देख समझ के इस बल्क डील को करिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कुछ और बल्क डील्स की। तो देखिए जो पहला डाटा है वो दिखा रहा है कि बाइंग हुई है R M drip and spring system limited में, जो पुष्कर विनय डेट जी हैं, उन्होंने लगभग बाइंग करी है चालीस हज़ार शेयर्स की इक्यावन रुपये के प्राइस में। और उसके बाद बात करते हैं सनटेक रियल्टी लिमिटेड की। तो देखिए इसमें जो सेलिंग हुई है, पहले दो सेलिंग डाटा के बारे में बात करते हैं। पहले तो 10 लाख शेयर्स लगभग बेचे गए, फिर लगभग 30 लाख शेयर्स बेचे गए। तो ऑन एन एवरेज देखिए 40 लाख शेयर्स की सेलिंग हुई है और वो प्राइस रहा इनका 181.30 और जो देखिए बाइंग हुई है वो कोटक महिंद्रा ग्रुप जो है, कोटक महिंद्रा इंटरनेशनल लिमिटेड का जो ग्रुप है, उन्होंने बाइंग कर ली है इसमें सोलह लाख अस्सी हज़ार शेयर्स की 180 के प्राइस में। तो देखिए इनको विश्वास जाग गया इस कंपनी में कोटक महिंद्रा इंटरनेशनल लिमिटेड को, और फिडिलिटी इन्वेस्टमेंट और F G T B M F M emerging markets ने इनमें सेलिंग करी है और उसी के विपरीत कोटक महिंद्रा में इसमें बाइंग करी है। सनटेक रियल्टी लिमिटेड के बारे में डाटा था। आइए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के खास सेक्शन आज की बात के। तो देखिए मैं आपसे यही कहना चाहूँगा, बहुत ही ध्यान से इस बात को समझिए। मैं हर वीडियो में आपको कुछ लास्ट में ज्ञान की बात बताता हूँ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकती है। नॉलेज के साथ साथ अगर आप इन सब बातों का ध्यान रखेंगे तो देखिए शेयर मार्केट में आप काफ़ी हद तक प्रॉफिट कमाएँगे और लॉसेस से काफ़ी हद तक बच के रहेंगे। देखिए पढ़ते हैं इस आज की बात को और सुनते हैं इसमें क्या छुपा है। सबसे कठिन वक्त को भांपना और लॉसेस को मापना, कितना लगाऊँ फिर नापना, उसके बाद माल छापना। तो देखिए काफ़ी दूर समझ के मैंने शायरी सी बनाई है आपके लिए। तो देखिए पहले आप सबसे कठिन वक्त को भांपिए। अगर आप मानिए आज इंडेक्स टेन थाउजेंड पे अगर वो फाइव थाउजेंड चला जाता है या फोर थाउजेंड चला जाता है, सिक्स थाउजेंड चला जाता है, और अगर आपने अभी बाइंग कर ली तो सोचिए आपका कितना पोर्टफोलियो लॉस होगा, लगभग आधा हो जाएगा या हो सकता है आधे से भी कम चला जाए अगर शेयर्स आपने ठीक कैटेगरी के नहीं चुने हैं। उसी तरह से आप लॉसेस को मापो कि भाई इतना लॉस हो सकता है, क्या मैं बेयर कर सकता हूँ, क्या मैं नहीं कर सकता हूँ, क्या मैंने उधार का पैसा लगाया है या मैंने कहीं पैसा किसी और से लेके लगाया है। तो इस तरह से आप लॉसेस को मापिए कि अगर लॉस हो जाएगा तो मैं क्या करूँगा, क्या मेरे पास एक्स्ट्रा फंड है अपनी लिविंग के लिए या नहीं। उसके बाद आप ये नापिए कि कितना पैसा लगाऊं मैं शेयर मार्केट में। मेरी तो आपको सबसे बेस्ट राय यही है, देखिए उतना पैसा लगाइए जो पूरा का पूरा अगर डूब जाए तो आपकी जो नॉर्मल लाइफ है उसमें कोई इफेक्ट ना पड़े। देखिए बहुत ही खतरनाक ये शेयर मार्केट है, आप बुलंदियों तक भी पहुँच सकते हैं और गिर के देखिए ज़मीन के इतने अंदर जा सकते हैं कि निकलने का बाहर मौका ही नहीं मिलेगा। इसलिए मैं चाहता हूँ आप उतना ही पैसा लगाएँ जितना आप पूरा भी चला जाए तो आप कम से कम धरती पे रह हो सकें, इतना पैसा हो आपके पास कि धरती पे एग्जिस्ट कर सकें। उसके बाद आप माल छापने की सोचिए कि भैया इतना मैंने लगा दिया, इतना मेरा प्रॉफिट होगा, इतना मेरे को परसेंटेज मिलेगा रिटर्न पर ईयर बेसिस पे, या मैं इंटरडे हूँ तो इस तरह से मैं अपना सौदा करूँगा। तो इस तरह से अगर आप डील करेंगे, ये सोच करके डील करेंगे तो देखिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा आपके साथ।
और इसी के साथ एंड करता हूँ इस वीडियो का। उम्मीद है आपको ये डाटा पसंद आया होगा। डेली बेसिस पे, रेगुलर बेसिस में अपडेट करता रहता हूँ। और प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब और शेयर करिए इस डाटा को जो कि रेगुलर मार्केट अपडेट चाहते हैं डेली बेसिस पे, उनके लिए डाटा काफ़ी इन्फॉर्मेशन होता, इंफॉर्मेटिव हो सकता है। तो मिलते हैं फिर अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, take care.